दोस्तों वर्ल्ल की अलग अलग करंसी जैसे की यूस डॉलर इंडियन रूपी पांड रूबल इन सबके बाल पर आपने सुनाई होगा पर क्या आप जानते हैं की वाट इस क्रिप्टो करंसी मुझे कुछा सोशल ट्रेट सपोर्टर ने कमेंट्स में अलग अलगे तो अज इस वीडियो वीडियो के बाएं बताऊंगो एक कुछ आयुत करते हैं क्रिप्टो कर propose और आपके लिए झालना जानना जरूली है क्रिप्तो करनसी से मुझेट डाऊजाओ और। क्रिप्टोगरंसीज का मतलब होता है ऐसी करंशी जिनके नेचर पुरा डेडिटार ह्होता है आप उन्हें छूने ही सकते हैं उनके नाटों होता है कुई नोन्स न प्कोईन उनका सबोस्ते पूरे जो भी उनका नेचर है ॊ condensed digital और जो भी transaction होती है क्रिप्तो करंसी पूरी होती है एलेक्स्रोनिकल सबसे पुट्रक्रणसी है वहें बिटकोइन नाम को सुनके कोईन सुनके मत उसके कोईन's होते होंगे बिल्कुल भी नहीं जो भी करंसी कोई होती है डिजिटल सबसे पॉपिलर क्रिप्टो करंसी है वह है बिटकोइं और आज की डेट में यानि कि जिस दिन ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस उस डेट पर एक बिटकोइं की वैल्यू जो है वह है एक लाग सत्रह हजार इंडियन रूपीज यानि की सिफ एक बिटकोइं क इसे में बहुत से लोग इनमें क्रिप्टो करते हैं कि क्रिप्टो करंसी को कर लेते हैं बढ़ जाती है जाते हैं वह बढ़ जाते हैं इसल तो एक अच्छा प्लैटफरम बन सकता है अगर आपको लगे पर जो बहुत जादा होती है कभी-कभी वोसकते बहुत है चलिजाए कभी-कभी होसकते हैं बहुत बहुत लो चलिजाए अब जरती अब क्रिप्टो करण्सी का पर्पर भी खरीबनी है तो मैं करेंसी पर कर सकता हूं क्रिप्टो करेंसी का काम थोड़ा सा अलग है अब मैं आपको एक्जांपल देता हूं एक मॉल मैं जाता हूं मुझे एक और मैं मैंक चाहिए और मैं अपना यूज र३ा रेयुट करने के लिए तो जैसे ही मैं अपरे शटा काूंत तब जिस भी bank में मेरा account है यहां जो भी credit card companies है जैसे कि mastercard, visa, rupaycard वो उस transaction को analyze करेगी देखेगी कौन से account से किस account में funds को transfer करना है और transaction clear हो जाएगी पर क्यूंकि cryptocurrencies के उपर किसी central organization या authority का कोई control है ही नहीं तो उन transactions को verify कौन करेगा ऐसा थो होना नहीं चाहिए कि मुझे आपको कुछ cryptocurrency, for example आपको चाहिए bitcoins, मुझे आपको bitcoins देने और मैं आपको bitcoins देने चाहूं और bitcoins वो चले जाएं किसी और केई पास तो ऐसा थो होना नहीं चाहिए तो इन transactions को verify करने के और अच्छे से clear करने के लिए हम use में लेते हैं cryptography का जिससे इसका नाम पढ़ जाता है cryptocurrency Cryptography में होता यह है कि कुछ cryptographic codes होते हैं, एक set of codes होते हैं, उन कुछ mathematical problems होती है जिने बहुत ज्यादा powerful computers की ज़रुद होती है, उन बहुत ज्यादा powerful computers से इन cryptographic codes और mathematical problems को solve किया जाता है, जिससे पूरी की पूरी transaction हो clear हो जाती है जिस person को बेजने है bitcoins जिस person तक वो transaction एकदम clear path पे निकल जाती है अब ऐसे में crypto currency की जो भी miners होते हैं वो काम में आते हैं, आप सोच रहे होंगे crypto currency miners क्या होते हैं तो ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो इन crypto currencies को earn करना चाते हैं तो वो क्या करते हैं अपने घर पे जहां पे भी उनको convenient लगे एक powerful computer जिसमें powerful GPU लगा हो उसे setup करते हैं और जो भी cryptocurrency के जो भी transactions होते हैं उनके बास कोई न कोई transactions की cryptographic codes और mathematical problems आएगी और वो जो उनका powerful computer है जिसमें powerful GPU लगा हो वो उन cryptographic codes को decode करेगा और mathematical problems को solve करेगा और transactions हो जाएगी complete और इसके बदले में जिस भी person के computer ने उसे solve किया उस transactions को clear किया उसे मिल जाएगी कुछ piece cryptocurrency के रूप में अब आप यह सोच रहे होंगे कि जो miners होते हैं उन्हें cryptocurrency as a fees क्यों दी जाए तो क्योंकि वो लोग काम कर रहे हैं क्रिप्टो करन्सी का transactions clear दे रहे हैं तो उन्हें यह fees दी जाए आप कुछ सोच के देखिए अगर आप एक computer setup करते हैं पुरी सब transactions clear करते हैं क्रिप्टो करन्सी ताकि उन्हें reward मिले और जो भी क्रिप्टो करन्सी का process वो आगे चलता रहे पर एक और बात है जो आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी है जो है क्रिप्टो करन्सी का बहुत बड़ा disadvantage क्रिप्टो करन्सी आज भी हर जगे पर acceptable नहीं है आपके पास बहुत साही क्रिप्टो करन्सी आगई कोई भी क्रिप्टो करन्सी आगे आपने माइन किया आपको किसी ने दिये आपके बहुत सारे bitcoins आगे अब आपने सोचा कि यह favorite मेरा gaming console मुझे बहुत सालों से इच्छा दी कि मैं gaming console लूँ आप गई gaming console लेने के लिए आप चाहे तो उसी से हम आपको यह gaming console देंगे अब अगर जिस जगह पर आपको कोई commodity खरीदी है वाँ पर क्रिप्टो करन्सी को accept ही नहीं किया जाए मतलब accept ली नहीं करते हैं वो लो तो यह बहुत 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 रॉब है कि क्रिप्टो करन्सी का नहीं तो क्रिप्टो करन्सी का जो concept हो काफी अच्छा है आगे future में देखते हैं क्या बेट निकल के आजे लिगालेटी नहीं है कोई country कर देती है इसको लाओ कोई कर देती है पैंक तो यहीं थी साहरे information क्रिप्टो करन्सी से related social trade supporter आपको आपको आपकी question का answer मिल गया हो फिलाल इस वीडियो में इतना ही thanks for watching अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हो देन like this video share this video और और चैनल को subscribe करना अब पूरे मत भूलिया क्योंकि मैं आपके लिए interesting business videos लेकर आता रहता हूं तो लाल के लिए इतना ही this is Ramit good back and stay tuned